नमस्कार विहारी नियोज में आपका स्वागत है मेरतन सिन भारती अज हम बात करेंगे दूध के दाम को लेकर देश में जारी महंगाई पर बॉलिवुड की एक फिल्म का गाना याद आ रहा है जिसके बोल हैं सहीया तो खूब कमात है महंगाई डाइन खाय जात है ठीक इसी गानी की तरह देश की बरतमान इस्थिती है पती तो रोज कमा रहा है लेकिन महीने की आकरी दिन आते आते उसक पतनी इस गाने को दोहराने लगती है और कहती है महंगाई डाइन खाय जात है बरती महंगाई के बीच में एक खबर सामने आ रही है जिसमें यह बताया जा रहा है कि जीवन का आधार कहे जाना वाला दूद एक बार फिर से बढ़ोतरी कर दी गई है बताया जा रहा है कि प पर महंगाई की एक और मार लगी है बतादें कि अमूल के साथ ही मदर डेरी दूद के दाम में दो रुपया की बढ़ोतरी की गई है बतादें कि यह बढ़ी हुई दर 17 अगस से लागो हो जाएगी बतादें कि दूद के दाम में यह बढ़ोतरी उस समय किया गया जब पैकेट वाले समानों पर 5% की बढ़ोत्री की गई है ऐसे में आम लोगों के उपर इसे दोहरी मार्क रूप में देखा जा रहा है कहा तो यह भी जा रहा है कि इस बढ़ोत्री के साथ ही रसोई घर का बजट भी बढ़ने वाला है अमूल के तरफ सज्जारी बयान में यह बताया गया है कि गुजरात कौपरेटिव मिल के मार्केटिंग फेडरेशन अमूल बैंड ने दूध और डेरी के उत्पाद और विक्री करता है साथे साथ उन्हों ने यह भी कहा कि अमूल दूध का अहमादाबाद सौराष्ट दिल्ली एंसियार के साथ पस्चि पंगाल मुंबई के स साथिस अभी बजारों में दूध की कीमत में इजाफा किया गया है बता दें कि इस साल मार्च महीने में भी अमूल दूध के साथ कैई एन ब्रांड के दूध के दामों में बढ़ोतरी की गई थी अब एक बार फिर से इसमें इजाफा किया गया है अमूल दूद के साथ मदराडेरी के तरफ से बढ़ोतरी की बात कही गई है मदराडेरी को लेकर यह भी बताया गया है कि बुधवार यानिके 17 अगस से दूद 2 रुपिय की बढ़ोतरी के साथ मारकेट भी मिलेगी हाना कि अमूल ने मुल बढ़ोतरी को लेकर दलील पेस की है जिसमें उन्होंने कहा है कि खरीद और लगान में बढ़ोतरी की बज़ा से यह फैसला लिया गया है आपको बता दे कि मदराडेरी का धिली इंसीयार में सबसे बड़ा बिक्रेता है आपको बता दें कि कंप्री परती दिन पॉली पैक और बेंडिंग मसीनों के माध्यम से करीब 30 लाक लीटर दूद की विक्री करता है ऐसे में अब 17 अगस से अमूल और मदर डेरी के दाब में 2 रुपिय की बरहुतरी की गई है आई अब जान लेते हैं इसकी कीमत के बारे में अमूल और मदर डेरी के फूल क्रीम दूद की कीमत 69 रुपिय परती लीटर थी जबकि अब बढ़कर 61 रुपिय हो गई है वहीं टूंड दूद की कीमत देख ले तो 51 रुपिय परती लीटर होगी जबकि डबल टूंड दूद की कीमत 45 रुपिय होगी वहीं अगर हम गाई के दूद की कीमत की बात करने तो दाम में बढ़ोतरी की गई है और यह जो है तिरेपन रुपे हो गई है एक किलो का दाम है ऐसे में अब कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में सुधा के दाम में भी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है हाला कि खबर लिखे जाने तक सुधा के दूद के दाम में बढ़ोतरी की बात नहीं कहीं गई है लेकिन पिछले महीने में पैकेट वाले सामानों में खरिजने में 5% की जो GST लगाया गया है उसके बाद से कई प्रोड़क्ट के दाम में बढ़ोतरी देखने को मिली है ऐसे में एक बार फिर से दूद के दाम में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है साथ साथ ये कहलें की मध्यम बर्गिये परिवार और आम आदमी के लिए एक दोहरी मार के रूप में इसे देखा जा रहा है बिहार और बिहार से जुड़ी और भी इसे इंग खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियुट के साथ मुझे देखा जाजाद धन्यवाद